Hello friends, welcome to our channel. मैं MG Manish Guru GS teacher from Patna Bihar. चलिए आज हम लोग अभी देखने वाले हैं फॉर्मूला, हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। तो देखिए आप लोग सबसे पहले हम लोग जो है लगभग दो जो है फॉर्मूला का क्लासेस हम लोग कर चुके हैं। ये हम लोग का तीसरा पार्ट है, वृत्तीय गति Circular Motion का हम लोग तीनों फॉर्मूला देखेंगे। काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम बेस्ड ग्रुप डी और एनटीपीसी के लिए तो बेस्ट है यहाँ पे। और इसके बाद तीनों जो फॉर्मूला पे हम लोग जो है एक एक क्वेश्चन को करेंगे। आपका जो है टोटल मैं इस तरीका से 20 से लेके मैं आपका 20 से लेके 25 टॉपिक वाइज जो है फॉर्मूला Numerical वीडियो आपका आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले ये आपका फॉर्मूला कहाँ से है, कहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा, तो ये जो हमारा ही बुक है 1400 प्लस क्वेश्चन है, उसके अंदर जो है आपका ये वाला पार्ट है। तीसरा पार्ट आपका जो है फॉर्मूला है। पहला पार्ट में 50 सेट, उसके बाद Numerical है, तीसरा पार्ट में आपको पूरा फॉर्मूला मिल जाएगा, ठीक है। और आपको पता है हमारे बारे में, हम एक एडुकेटर है, MG Manish Guru करके एडुकेटर Unacademy पे है। वहाँ पे ऑल गोल में आपको क्या सेलेक्ट करना है, तो SSC exam, SSC exam non technical को आपको सेलेक्ट कर लेना है, एसएससी एग्जाम नॉन टेक्निकल। और हम आपका कंप्लीट करवाएंगे साइंस, उसके बाद हम लोग जीके जीएस में। Unacademy पे किसी भी सब्सक्रिप्शन के लिए आपको क्या कोड लगा देना है, तो आपको कोड लगाना है मनीष, उसके बाद गुरु लगा दीजिएगा और 10, मनीष गुरु 10 आपको लगा देना है। या फिर टेस्ट सीरीज में, फ्री भी टेस्ट सीरीज में आपको क्या करना है, मनीष गुरु 10 आपको लगाना है। जल्दी से आ जाइए। अब देखिए ये जो आपका दिया हुआ है तीनों फॉर्मूला जो है काफी इंपॉर्टेंट है। पहला है आपका omega equal to theta by two. Omega यहाँ पे क्या है, तो आपका कोणीय वेग है, और आपका थीटा क्या है, केंद्र पर बना कोण, तथा टी आपका क्या दिया हुआ है, टी आपका समय है। ओमेगा इक्वल टू, पहला है omega equal to theta by T, एक तो आपका हो गया एक फॉर्मूला सर्कुलर वृत्तीय गति से आपका। दूसरा देख लीजिए v equal to omega R. V आपका क्या है, रेखीय चाल है, आर आपका क्या है, वृत्तीय पथ की त्रिज्या आपका रेडियस है आर, और ओमेगा तो पता है, ओमेगा आपका क्या है, तो कोणीय वेग है, ठीक है। दूसरा आप देख लीजिए v equal to omega R, ये आपका दूसरा फॉर्मूला आ गया। तीसरा फॉर्मूला आप लोग देखिए a इक्वल टू क्या होता है, v स्क्वायर बाई आर, जहां आपका a क्या है, कोणीय त्वरण है, आपका कोणीय त्वरण है, r है आपका त्रिज्या है। तो यहाँ पे क्या आ गया, a equal to v square by R, ये आपका आ गया तीसरा फॉर्मूला। तीन फॉर्मूला जो है Circular Motion से आपका इंपॉर्टेंट है। और चौथा जो है आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपका फॉर्मूला है, इसको जो है आप लोग कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। इसी को हम लोग कहते हैं अभिकेंद्र बल, centripetal force. F equal to क्या होता है, M V square by R. ये चैप्टर से मात्र Circular Motion से आपका वृत्तीय गति से ये आपका चार है, F equal to M V square by R. चारों फॉर्मूला से हम लोग जो है जो इंपॉर्टेंट आपका कुछ Numerical है उसको बस हम लोग देख लेते हैं। पहला Numerical सबसे पहले आप देखिए, पहला हम लोग सबसे पहले देखते हैं हम लोग कि क्या आपका किस टाइप का Numerical बनेगा, आपका एग्जाम बेस्ड रहेगा, उसी को हम लोग देखते हैं। जैसे आप पकड़ लीजिए कोई एक क्वेश्चन दिया है, हम क्वेश्चन को आप रीड आउट कर देंगे और उसका जो मेन पॉइंट होगा उसको बस हम लिख देंगे। एक पिंड को 0.2 मीटर त्रिज्या के क्षैतिज वृत्त पर घुमाया जाता है, इसका कोणीय वेग 10 रेडियन सेकंड है, ठीक है। आपका त्रिज्या कितना दे दिया है सबसे पहले आप देखिए, नोट डाउन कर, कर लीजिएगा कॉपी में इसको, और फॉर्मूला से इसको एक नोट बना लीजिए। आर इक्वल टू कितना आएगा, 0.2 मीटर आपका त्रिज्या दे दिया है, ठीक है।
घुमाया जाता है। इसका कोणीय वेग आपका 10 रेडियन प्रति सेकंड है। कोणीय वेग आपका देखिए ओमेगा इक्वल टू कितना है आपका 10 रेडियन प्रति सेकंड आपका दिया हुआ है। तो वृत्ताकार मार्ग के किसी बिंदु पर रेखीय वेग क्या होगा? रेखीय वेग अगर आपको निकालना है v इक्वल टू आपका क्या होगा, v आपको निकालना है, पकड़ लीजिए v अगर आपको निकालना है तो क्या होता है, v equal to omega r होता है। सभी को पता है, यही वाला फॉर्मूला हम लोग लगाए हैं, बस इस फॉर्मूला का हम लोग लगाए हैं। आप इसको देखिए, इससे बाहर आपको फॉर्मूला नहीं पढ़ना है। ये जो फॉर्मूला है आपको बस हम लोग इसी को लगा दिए हैं, ठीक है। सबसे पहले हम इसको हटा देते हैं जिससे आपको बिल्कुल क्लियर आपको नजर आएगा। देखिए आपका कौन सा फॉर्मूला लगा है, तो आपका यही वाला फॉर्मूला बस लगा दिए हैं। क्या है यहाँ पे, तो v equal to omega r है, v equal to omega r, बस सॉल्व कर दीजिए। V equal to omega r है, ओमेगा आपका दिया है 10, r आपका दिया है 0.2, कितना आ गया सिंपल ये आपका 2 आ गया, 2 आ गया आपका आंसर क्या आ जाएगा 2 मीटर प्रति सेकंड, 2 मीटर प्रति सेकंड। पहला कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा, पहला कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया। दूसरा कंसेप्ट पे आइए जल्दी से, दूसरा आप लोग देखिए कि दूसरा फॉर्मूला क्या है। हम लोग पढ़े हैं कि F equal to F equal to M V square by R होता है, F equal to F equal to M V square बटे में आपका आर होता है। तो हम लोग इसी फॉर्मूला पे हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन देख लेंगे। F equal to M V square by R है। यदि एक वस्तु है जिसका द्रव्यमान आपका 5 किलोग्राम है, एक गोले में जिसका रेडियन 1 मीटर और 2 रेडियन प्रति सेकंड की कोणीय गति से घूमती है, तो अभिकेंद्रीय बल आपको निकालना है। क्या क्या आपका दिया है, हम यहाँ पे रफली आपका लिख दे रहे हैं, आप लोग देख लीजिए। द्रव्यमान अगर आपका 5 केजी, द्रव्यमान अगर आपका 5 केजी है, त्रिज्या आपका कितना है 1 मीटर है, त्रिज्या आपका 1 मीटर है, रेखीय चाल आपका कितना है 2 रेडियन प्रति सेकंड आपका दिया हुआ है, ठीक है। अभिकेंद्र बल F equal to M V square और बटे में क्या होता है, आर होता है। बस वैल्यू पुट कर दीजिए, बस वैल्यू पुट कीजिए। एम कितना है 5 है, वी आपका कितना है 2 गुने 2 है, आर आपका कितना आ गया, आर आपका 1 है, 5 दूनी 10 दूनी 2 क्या हो गया 20 न्यूटन आपका आ जाएगा आंसर, 20 न्यूटन आपका आ जाएगा। अभिकेंद्र बल बराबर कितना आ गया 20 न्यूटन। बस आपको यही फॉर्मूला यहाँ पे लगा देना है, इससे आपको बिल्कुल भी अलग नहीं लगाना है, इससे आपको बिल्कुल भी अलग नहीं लगाना है। और ये जो आप यहाँ का जो है तीसरा आप इस टाइप से एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि अगर आपका आर दिया है 1.96 मीटर आपका दे दिया है, ठीक है, पहला हो गया। अभिकेंद्र बल अगर आपका दे दिया है, सेंट्रीपिटल फोर्स अगर आपका 25 न्यूटन अगर आपको दे दिया है, तो हमको क्या निकालना है, वी निकालना है, वी निकालना है आपको। यहाँ पे एम आपका दिया है, देख लीजिए एम आपका दिया है 0.25 केजी, एम आपका 0.25 केजी। हम लोग फार्मूला क्या जानते हैं, F equal to M V square बटे में आर होता है। यहाँ से अगर हम लोग को वी निकालना है तो वी निकालना है क्या आ जाएगा, वी स्क्वायर बराबर क्या आ जाएगा एफ आर और बटे में क्या आ जाएगा आपका एम आ जाएगा। एफ यहाँ पे कितना दिया है देखिए, एफ आपका 25, आर आपका कितना दिया है 1.96 बटे में एम आपका कितना दिया है 0.25। इसको सॉल्व कीजिए, सॉल्व एकदम कीजिए, 25 गुने वन पॉइंट नाइन सिक्स, अच्छा इधर से उधर तो आपका 100 कट गया, 25 और 25 भी कट गया, 196 केवल बच रहा है आपका, ये सब आपका कट गया, ये पॉइंट भी कट गया, आपका क्या बच रहा है केवल वी स्क्वायर बराबर 196। तो वी बराबर कितना आ जाएगा, सिंपल है 14 मीटर प्रति सेकंड, V बराबर चौदह मीटर प्रति सेकंड आ गया। तीनों जो है आपका देखे होंगे, तीनों आपका फॉर्मूला यहाँ से आपका बस सॉल्व कर ली हो गया। ये तीनों फॉर्मूला से हम लोग जो है आसानी से सॉल्व कर लिए। इस चैप्टर से आपको इससे बाहर आपका फॉर्मूला बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, इससे बाहर आपका जो है बिल्कुल भी आपको फॉर्मूला नहीं पढ़ना है। W इक्वल टू ओमेगा बराबर थीटा बाई टी, दूसरा है V इक्वल टू ओमेगा, तीसरा है A equal to V square by R, और आपका सेंट्रीपिटल फोर्स बराबर होता है M V square by R. एकदम कॉपी बना के नोट डाउन करते जाइएगा। और अगला हम लोग का क्या टॉपिक रहेगा, तो अगला हम लोग का देखते हैं, अगला हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक हम लोग का क्या रहेगा, तो नेक्स्ट देख लीजिए हम लोग का टॉपिक रहेगा ये फोर्स ले लेते हैं। फोर्स और फ्रिक्शन का जो है नेक्स्ट टॉपिक आपका मिलेगा, फोर्स और फ्रिक्शन का। एक घंटे बाद आपका फोर्स और फ्रिक्शन का वीडियो आ जाएगा। हर एक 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 घंटा में आपका एक एक आपका टॉपिक वाइज फार्मूला और उसके साथ Numerical आपका आएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद सभी को।